ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आइए जानते हैं सपने में भगवान शिव को देखने का मतलब। दोस्तों, नींद में आने वाले सपने आपके अच्छे और बुरे भविष्य की ओर इशारा करते हैं। सपनों में मिले इन संकेतों से आप जीवन में होने वाली घटनाओं के बारे में जान सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपको सपने में भगवान शिव जी दिखाई देते हैं तो उन सपनों का क्या अर्थ होता है। सपनों में शिवजी और सांप का एक साथ दिखाई देना शुभ संकेत है और धन लाभ का संकेत है। अगर आप भी बार-बार सपने में शिवजी को देखते हैं तो इसका अर्थ आपके जीवन में एक खास संदेश आने की पूर्व सूचना है। सपने में शिवजी को उग्र रूप में तांडव करते हुए देखना अशुभ स्वप्न कहा जाता है, क्योंकि यह शिव का रौद्र रूप है जो उनके क्रोध को दर्शाता है। स्वप्न में शिव मंदिर का दिखाई देना या स्वयं का शिव मंदिर में प्रवेश करना शुभ संकेत माना गया है। इसका एक अर्थ यह भी हो सकता है कि किसी रोग के कारण आप परेशान हैं तो यह रोग शीघ्र ही ठीक होने का संकेत है। सपने में देवों के देव महादेव को त्रिशूल के साथ देखना शक्ति का प्रतीक और शुभ संकेत है, जो जीवन के संकटों का नाश तथा परेशानियों से लड़ने की शक्ति देने वाला माना जाता है। अगर आप सपने में भगवान शिवजी से बातें करते हुए देखते हैं तो यह स्वप्न बहुत ही शुभ माना गया है। स्वप्न में शिवलिंग देखना बेहद शुभ और जीवन के अशुभ तत्वों का नाश करने वाला माना जाता है। सपने में शिवलिंग देखने का दूसरा अर्थ आपका अच्छा समय शुरू होने का संकेत है और जीवन में लंबे समय से चल रही परेशानियां दूर करने वाला माना जाता है। सपने में शिवजी त्रिशूल या हाथ में डमरू लेकर दिखाई दे तो यह अच्छी खबर मिलने का संकेत माना जाता है। स्वप्न में शिवजी की तीसरी आंख दिखाई देना जीवन में महत्वपूर्ण बदलाव का संकेत है। यह आपको कार्य में सतर्कता रखने तथा जागरूक रहने के लिए आगाह कर रहा है। साथ ही सपने में शिवलिंग को देखना आर्थिक सुधार का संकेत है। यह अचानक धन प्राप्ति का भी संदेश है। सपने में शिव पार्वती के एक साथ दर्शन करने का अर्थ कार्य क्षेत्र या व्यापार में नए अवसर मिलने तथा धन लाभ मिलने का संकेत है।
अगर कुंवारे युवक युवतियां शिव पार्वती को स्वप्न में देखते हैं तो जल्दी विवाह होने का संकेत बतलाया गया है। अगर आपको सपने में शिवजी की जटाओं में चांद दिखाई पड़े तो यह ज्ञान प्राप्ति का प्रतीक माना जाता है। और दोस्तों, अगर आप सपने में भगवान शिव का तांडव नृत्य देखते हैं तो यह जीवन में चल रही समस्या हल होने का संकेत है। जय भोलेनाथ।